नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। Jharkhand में सात मार्च से खुल जाएंगे सभी स्कूल, रात आठ बजे के बाद भी खुली रहेगी दुकानें। Jharkhand में कोरोना का कम होते रफ्तार के बीच Hemant सरकार ने राज्यवासियों को बड़ी राहत दी है। शुक्रवार को आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में कई छूट दी है। इसके तहत जहां आगामी सात मार्च से राज्य के सात जिलों में बंद स्कूल भी अब खुलेंगे, वहीं रात आठ बजे के बाद भी दुकानें खुली रहेंगी। पार्क, पर्यटन स्थल और स्विमिंग पूल भी खुलेंगे। Jharkhand विधानसभा स्थित मुख्यमंत्री कक्ष में cm hemant Soren की अध्यक्षता में शुक्रवार को राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक आयोजित हुई। इस बैठक में राज्य के सभी स्कूलों को आगामी सात मार्च 2022 से खोलने की अनुमति दी गई। हालांकि राज्य के सात जिलों में कक्षा एक से आठ के लिए इकतीस मार्च 2022 तक ऑफलाइन परीक्षा पर रोक रहेगी। इस तरह से स्कूल तो खुल जाएंगे, लेकिन परीक्षा ऑनलाइन ही होगी। 27 फरवरी तक Jharkhand में बारिश। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार 26 फरवरी को संथाल परगना के इलाके में बारिश हो सकती है, जबकि Ranchi और आसपास के इलाके में आकाश में बादल छाए रहेंगे। वहीं 27 फरवरी से मौसम साफ रहने की उम्मीद है। उन्होंने बताया कि पश्चिमी विक्षोभ के कारण एक साइक्लोनिक क्षेत्र मध्य प्रदेश, राजस्थान की तरफ से Jharkhand होते हुए नागालैंड तक बन गया है। इसका असर Jharkhand पर पड़ा है। न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट आएगी। हवा चलने से थोड़ी ठंड का एहसास भी होगा। आपदा प्रबंधन की बैठक में मिली छूट। आपदा प्रबंधन की बैठक में मिली छूट इस प्रकार है। रात आठ बजे के बाद भी दुकानें खुलेंगी। सात जिलों में बंद स्कूल भी अब सात मार्च से खुलेंगी। स्कूलों में ऑनलाइन शिक्षा जारी रहेगी, वहीं बच्चों की उपस्थिति अनिवार्य नहीं होगी। पार्क, पर्यटन स्थल, स्टेडियम और स्विमिंग पूल भी खुलेंगे। दर्शकों की उपस्थिति में खेल कूद आयोजित करने की अनुमति संबंधित जिला के डीसी द्वारा दी जाएगी। रेस्टोरेंट, बार और सिनेमा घर भी अपनी क्षमता के साथ खुलेंगे। शादी समारोह समेत अन्य कार्यक्रम में 500 लोग एकत्रित हो सकेंगे। आंगनवाड़ी केंद्र खुले रहेंगे। सभी सरकारी और निजी कार्यालय में शत प्रतिशत कर्मियों की उपस्थिति रहेगी। मेला, जुलूस और प्रदर्शनी पर पूर्व की भांति रोक रहेगी। सार्वजनिक स्थल पर मास्क पहनना और सोशल डिस्टेंसिंग को अपनाना अब भी अनिवार्य रहेगा। जेएसएससी उत्पाद सिपाही के पाँच सौ तिरासी पदों के लिए आवेदन शुरू। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की ओर से उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया है। पाँच सौ तिरासी पदों के लिए 25 फरवरी से ऑनलाइन आवेदन जमा होगा। 26 मार्च की मध्यरात्रि तक आवेदन जमा हो सकेंगे। प्रकाशित विज्ञापन के अनुसार परीक्षा शुल्क का भुगतान 29 मार्च के मध्यरात्रि तक किया जा सकेगा।
यूक्रेन व रूस युद्ध के बीच फंसे हजारों भारतीय। यूक्रेन व रूस के युद्ध के बीच हजारों भारतीय यूक्रेन के विभिन्न शहरों में फंसे हैं। इनमें ज़्यादातर मेडिकल की पढ़ाई करने यूक्रेन गए भारतीय छात्र हैं। भारत के बिहार, Jharkhand, यूपी, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, हरियाणा आदि जगहों से करीब एक हज़ार छात्र वहां अध्ययनरत हैं। रूस में फंसे हैं Jharkhand के कई छात्र। रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध के कारण Jharkhand के कई स्टूडेंट यूक्रेन में फंसे हैं। इसमें लातेहार की आदिवासी जनजाति आदिवासी बेटी लतिका, कोडरमा के असनाबाद निवासी शाहरुख के अलावा dumka जिले के डंगलपाड़ा इलाके का आदित्य कुमार और गोड्डा जिले के शिवम कुमार गौरव शामिल हैं। बता दें, जमशेदपुर के नब्बे स्टूडेंट यूक्रेन में फंसे हैं। इन स्टूडेंट्स के फंसे होने से परिजनों की चिंता बढ़ गई है। हालांकि केंद्र सरकार यूक्रेन में फंसे सभी स्टूडेंट की सकुशल वापसी की प्रक्रिया शुरू कर दी है। रुपेश पांडे और हर्ष कुमार हत्याकांड मामले में गुमला जिला बंद। हजारीबाग में रुपेश पांडे और कर्नाटक में हुई हर्ष कुमार हत्याकांड के विरोध में गुमला जिला में शुक्रवार को बंद का व्यापक असर देखा गया। गांव से लेकर शहर तक सभी दुकानें बंद रही, सिर्फ जरूरत की दुकानें खुली रही। वाहनों का परिचालन भी प्रभावित हुआ। बजरंग दल एवं विश्व हिंदू परिषद के आह्वान पर बुलाए गए बंद का असर दिखा। बजरंग दल के युवा बाइक जुलूस में निकले। कुछ दुकानें खुली थी, उन्हें बंद कराया। घंटों सड़क जाम भी किया। सैकड़ों युवा पैदल निकले और नेशनल हाईवे को जाम कर लंबी दूरी की मालवाहक गाड़ियों का परिचालन भी रोका है। लोहरदगा से पुलिस ने कई हथियार किए बरामद। लोहरदगा जिले के पेशरार थाना क्षेत्र अंतर्गत अति नक्सल प्रभावित क्षेत्र बुलबुल जंगल में पुलिस द्वारा नक्सलियों के खिलाफ सत्रह दिनों से अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान में पुलिस को बड़ी सफलता मिल रही है। वहीं नक्सलियों को भारी क्षति उठाना भी पड़ रहा है। शुक्रवार को अभियान के क्रम में हरकट्टा जंगल से पुलिस ने भारी मात्रा में हथियार बरामद किए। पुलिस लोहरदगा जिले में नक्सलियों के खिलाफ सर्च अभियान चला रही थी। इसी सर्च अभियान में भारी मात्रा में हथियार मिले। सभी हथियार अत्याधुनिक हथियार हैं। हालांकि इसकी आधिकारिक पुष्टि अभी नहीं हुई है। धान खरीद में गढ़वा पलामू पैक्सों में करोड़ों की हेराफेरी। गढ़वा जिले के पैक्सों में धान खरीद के नाम पर किसानों से करोड़ों रुपए की हेराफेरी की गई है। धान में नमी और मजदूरी के नाम पर किसानों से करीब चार पॉइंट चार नौ करोड़ रुपए की अवैध वसूली कर ली गई है, जबकि अगर किसानों से लिए गए बोरे की कीमत इसमें जोड़ा जाए तो यह राशि पाँच पॉइंट चार आठ करोड़ रुपए हो जाती है। इसके अलावा अगर जिले के सभी रजिस्टर्ड बारह हज़ार छः सौ ग्यारह किसान अपना धान पैक्स को बेचने में कामयाब हो गए तो यह राशि आठ करोड़ रुपए से ज़्यादा हो जाएगी।
बता दें, गढ़वा जिला में वर्तमान में इक्यावन पैक्स से धान की खरीदारी की जा रही है। जिला प्रशासन की ओर से इस बार कुल छः लाख क्विंटल धान खरीद का लक्ष्य रखा गया है। इसके एवज में तैंतालीस सौ उनचास किसानों से चौवन पॉइंट चार आठ प्रतिशत यानी तीन लाख छब्बीस हज़ार नौ सौ बत्तीस क्विंटल धान की खरीद की जा चुकी है। सभी पैक्सों में किसानों से प्रति क्विंटल पाँच पॉइंट पाँच जीरो किलो धान यानी सौ किलो के बदले एक सौ पाँच पॉइंट पाँच किलो नमी के एवज में ज़्यादा लिया जा रहा है। इस हिसाब से कुल खरीदे गए तीन लाख छब्बीस हज़ार नौ सौ बत्तीस क्विंटल धान के अलावे सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यासी क्विंटल धान ज़्यादा किसानों से ले लिया गया है। Jharkhand में कोरोना के बासठ नए केस मिले हैं, जबकि पचहत्तर मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या पाँच सौ छप्पन है। भारत में दस हज़ार सात सौ पचपन नए केस मिले, जबकि बाईस हज़ार चार सौ छप्पन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख उन्नीस हज़ार तीन सौ सोलह है। पच्चीस लाख का इनामी नक्सली बिमल यादव ने किया सरेंडर। बिहार व Jharkhand के विभिन्न थाना क्षेत्र में दर्जन भर हत्याओं व हमलाओं का आरोपित 25 लाख रुपए का इनामी माओवादी का स्पेशल एरिया कमेटी सदस्य बिमल यादव उर्फ राधेश्याम यादव उर्फ उमेश यादव ने शुक्रवार को पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। उसने Ranchi प्रक्षेत्र के आईजी पंकज कंबोज के कार्यालय परिसर में सीआरपीएफ Jharkhand चैप्टर के आईजी राजीव सिंह, आईजी अभियान अमोल, डीआईजी विशेष शाखा अनूप, एसएसपी Ranchi सुरेंद्र कुमार झा व ग्रामीण एसपी Ranchi नौशाद आलम के सामने आत्मसमर्पण किया। बजट सत्र के पहले दिन राज्यपाल ने गिनाई सरकार की उपलब्धियाँ। Jharkhand विधानसभा के बजट सत्र का आगाज शुक्रवार को राज्यपाल रमेश बैस के अभिभाषण से हुआ। राज्यपाल ने अपने अभिभाषण में सत्र के दौरान सदस्यों को सदन की गरिमा और पवित्रता बनाए रखने की नसीहत दी। राज्य सरकार की उपलब्धियाँ साझा की और Jharkhand के निर्माण के लिए पूरी ऊर्जा के साथ सभी से आगे बढ़ने की अपील की। स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने भी अपने संबोधन में कुछ ऐसा ही आचरण की सदस्यों से अपेक्षा की है। बजट सत्र के पहले दिन सदन ने दिवंगत हस्तियों को भी याद किया और दो मिनट का मौन रख उन्हें श्रद्धांजलि दी। राज्यपाल के अभिभाषण पर 28 फरवरी को द्वितीय पाली में चर्चा होगी। यूक्रेन में फंसे पलामू के लोगों की सूची होगी तैयार। पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने जिले के सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी व अंचल अधिकारी से उनके क्षेत्र अंतर्गत यूक्रेन में फंसे लोगों के बारे में विस्तृत सूचना साक्ष्य सहित शीघ्र उपलब्ध कराने का निर्देश दिया, ताकि संबंधित सूची उपलब्ध होने के बाद आगे की कार्रवाई की जा सके। उन्होंने आम लोगों से भी कहा है कि यदि उनके कोई स्वजन यूक्रेन में है तो उनके बारे में विस्तृत सूचना तत्काल संबंधित प्रखंड विकास पदाधिकारी व अंचलाधिकारी को उपलब्ध करा दे। इसमें फंसे हुए व्यक्ति का नाम, पिता पति का नाम, स्थानीय पता, स्थानीय अभिभावक का मोबाइल नंबर, यूक्रेन में जहां फंसे हैं उस स्थान का नाम व यूक्रेन का मोबाइल नंबर प्रशासन को उपलब्ध कराया जाएगा।
चतरा में 250 से ज़्यादा स्थानों पर लगेंगे सीसीटीवी कैमरे। अपराध उन्मूलन से लेकर विधि व्यवस्था संधारण और सड़क दुर्घटनाओं पर नजर रखने के लिए पुलिस आधुनिक तकनीकी का प्रयोग करने जा रही है। बता दें, चतरा जिले के संवेदनशील स्थानों, दुर्घटना क्षेत्रों एवं सार्वजनिक स्थानों पर क्लोज सर्किट टीवी कैमरा अधिष्ठापन की कार्ययोजना तैयार की जा रही है। जिला प्रशासन इस पर गंभीरता से मंथन कर रहा है। उपायुक्त अंजलि यादव और पुलिस कप्तान राकेश रंजन ने कार्ययोजना को ग्रीन सिग्नल दे दिए हैं। आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं को भी सरकार बढ़ाएगी मानदेय। पारा शिक्षकों की तरह आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं को भी Jharkhand सरकार अस्थायी करते हुए मानदेय बढ़ाएगी। इनके लिए भी सेवा शर्त नियमावली लागू होगी। महिला एवं बाल विकास मंत्री जोबा मांझी, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो तथा कृषि एवं पशुपालन मंत्री बादल पत्रलेख ने आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को यह आश्वासन दिया। बोकारो एवं अन्य जिलों से बड़ी संख्या में पहुँची सेविका सहायिका को संबोधित करते हुए मंत्रियों ने कहा कि मुख्यमंत्री hemant Soren उनकी मांगों को पूरी करने को लेकर गंभीर हैं, उन्हें आंदोलन करने की आवश्यकता नहीं होगी। चार चरणों में हो सकता है Jharkhand पंचायत चुनाव, बैलेट पेपर से होगा मतदान। Jharkhand में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव चार चरणों में हो सकता है। राज्य निर्वाचन आयोग इसी के अनुसार तैयारी कर रहा है। पंचायत चुनाव ईवीएम की बजाय बैलेट पेपर से होगा। इसे लेकर पचास बैलेट बॉक्स उत्तर प्रदेश से मंगाए गए हैं। यहाँ लगभग बावन हजार बैलेट बॉक्स पहले से उपलब्ध है। बता दें कि विभिन्न जिलों में पंचायती राज के तीनों स्तरों पर पदों का आरक्षण पहले ही तय कर दिया गया है। राज्य निर्वाचन आयोग ने स्वतंत्र चुनाव चिन्हों को लेकर भी आदेश जारी कर दिया है। प्रत्येक पदों के लिए चौबीस चौबीस चुनाव चिन्हित कर दिए गए हैं, जबकि इतने ही चुनाव चिन्ह सुरक्षित रखे गए हैं। Jharkhand में कई जिलों के डीसी बदले। Jharkhand सरकार ने पंद्रह आईएएस अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग की है। वहीं एक आईएएस अधिकारी को अतिरिक्त प्रभार और पदस्थापन की प्रतीक्षा में रहे एक अधिकारी को प्रभार दिया गया। इस तरह से कुल सत्रह आईएएस अधिकारियों की फेरबदल हुई है। इसके तहत जेएसएलपीएस की सीईओ नैसी सहाय को हजारीबाग का नया डीसी बनाया गया। वहीं हजारीबाग डीसी आदित्य कुमार आनंद को राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन का अभियान निदेशक बनाया गया। कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग ने इस संबंध में शुक्रवार को अधिसूचना जारी कर दी है। जामताड़ा नाव हादसा। जामताड़ा के बराकर नदी में बरबेंदिया पुल के पास गुरुवार की शाम को नाव डूबने की घटना में चौदह लोगों का अब तक पता नहीं चल पाया है। एनडीआरएफ देवघर और Ranchi के गोताखोर टीम नदी में डूबे लोगों की खोजबीन में शुक्रवार सुबह से ही जुटी है। हालाँकि बचाव कार्य के दौरान शुक्रवार की शाम तक किसी को भी बाहर नहीं निकाला जा सका।
इसको लेकर लापता लोगों के परिजन सशंकित हैं। वहीं परिजनों ने जामताड़ा एसडीओ के पास लापता लोगों का नाम भेजा है। घटना स्थल पर भारी संख्या में पुलिस बल को तैनात किया गया है। राज्यपाल के अभिभाषण को भाजपा ने बताया झूठा। भाजपा ने राज्यपाल के अभिभाषण को झूठ का पुलिंदा बताया है। विरोधी दल के मुख्य सचेतक बिरंची नारायण ने सदन के भीतर जहां अभिभाषण पर बिंदुवार सवाल उठाते हुए संशोधन का दिया, वहीं सदन के बाहर विधायक अनंत ओझा ने कहा कि यूपीए गठबंधन की सरकार ने राज्यपाल के मुख से झूठ का पुलिंदा पढ़वाने का काम किया है। बता दें कि राज्यपाल के अभिभाषण पर सोमवार को दूसरी पाली में चर्चा होगी। अनंत ओझा ने कहा कि जनता को झूठे वादे, झूठे नारे को लेकर अभी तक राज्य शासन ने ठगने का काम किया। Jharkhand के अंदर कानून व्यवस्था का क्या हाल है, यह किसी से छुपा नहीं है। Jharkhand में महिलाएं रात सात बजे के बाद भी कर सकेंगी काम। राज्य के औद्योगिक प्रतिष्ठानों में अब न्यूनतम पाँच महिला कामगारों की टोली भी रात सात बजे से दस बजे तक काम कर सकेगी। सुबह पाँच बजे से छः बजे तक काम करने के लिए भी इतनी महिला कामगारों का होना जरूरी है। राज्य सरकार ने राज्य के औद्योगिक प्रतिष्ठानों में महिला कामगारों के काम करने की शर्तों में संशोधन करते हुए यह प्रावधान किया है। पहले इन दोनों अवधि में महिला कामगारों के काम करने के लिए न्यूनतम दस महिलाओं की टोली अनिवार्य थी, अब इसे घटाकर पाँच कर दिया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.